Welcome to Eklavya study point and I am Sachin. और आज की इस वीडियो में हम सभी क्लास 11th की हिंदी इलेक्टिव से जो आपका दूसरा चैप्टर है dopeher ka bhojan, जिसके लेखक हैं AMARKAANT, इसकी इजी समरी मैं आपको करवाने वाला हूं। और इजी समरी का मतलब है कम से कम शब्दों में आपको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें समझाई जाएंगी, ना कि आपको यहाँ पे पूरा चैप्टर पढ़ाया जाएगा। ठीक है, आपको उतना ही बताया जाएगा जितना आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो आइए फिर आगे बढ़ते हैं। आपको बता दूं कि आप Instagram पे अपनी क्वेरीज मुझे भेज सकते हैं अगर आप कुछ भी मुझसे पूछना चाहें। मेरा यूज़र नेम आप सभी के सामने लिखा हुआ है और हमारी वेबसाइट है W W W dot Eklavya study point dot com. और यहाँ पे आपको जो है नोट्स मिल जाएंगे जितने भी हैं आपके, ठीक है, सब्जेक्ट्स के। और dopeher ka bhojan जो चैप्टर है अब हम इसको पढ़ना स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि हमने और भी बहुत सी वीडियोस बना रखी हैं आपकी क्लास 11th की हिंदी की, ज्योग्राफी भी पढ़ा रखी है, पोल साइंस भी पढ़ा रखी है, इंग्लिश भी हमने पढ़ानी स्टार्ट कर दी है और जल्दी ही और भी सब्जेक्ट्स करवाए जाएंगे। तो आप उन सभी वीडियोस के लिंक को ज़रूर चेक करें हमारे डिस्क्रिप्शन के अंदर। तो अब हम स्टार्ट करते हैं कहानी को। तो कहानी का जो परिवार है वो निम्न मध्यवर्गीय है, यानी कि लोअर मिडिल क्लास फैमिली है। काफ़ी गरीब घर है जिसमें परिवार का मुखिया मुंशी चंद्रिका प्रसाद, उसकी पत्नी सिद्धेश्वरी तथा तीन पुत्र हैं। ठीक है, और मुंशी जी को नौकरी से निकाल दिया गया है। इट मीन्स अब वो बेरोजगार हो चुके हैं। पहला पुत्र जो है उसका नाम रामचंद्र है, वो 21 वर्ष का है, जो कि दैनिक समाचार पत्र में प्रूफ रीडिंग का काम करता है, यानी कि कोई गलती होती है तो लिखे हुए में दोबारा उसको ठीक करता है। और उसके बाद है पिछले वर्ष ही उसने जो है अपना इंटर पास किया था। दूसरा पुत्र जो है मोहन 18 साल का है, किशोर है, यानी कि 18 प्लस, जो इस साल हाई स्कूल का प्राइवेट इम्तिहान देने की तैयारी कर रहा है। और तीसरा पुत्र प्रमोद जो है वो 6 वर्ष का कुपोषित बालक है। तो ये थोड़ी सी इनके घर की कहानी है। अब फिर क्या है, सिद्धेश्वरी जो आपने मैंने मतलब आप ये जो आपने नाम पढ़ा, ठीक है, सिद्धेश्वरी पाठ की जीवंत पात्र है, यानी कि ये समझ लो कि सबसे ज़्यादा जो मेन जो लीडिंग जो रोल है वो इन्हीं का है। वह अत्यंत अभाव में अपने परिवार की गाड़ी को खींच रही है, यानी कि उनके परिवार की हालत खराब हो चुकी है, लेकिन फिर भी सिद्धेश्वरी हिम्मत नहीं हारती। आ, परिवार की स्थिति इतनी दयनीय हो चुकी है कि वो फिर भी परिवार को जोड़े रखना चाहती है। परिवार को जोड़े रखने के लिए वह झूठ का सहारा लेती है। ये चैप्टर के अंदर आपको पता चलेगा कि उसने क्या झूठ बोला था। उसका अथक प्रयास रहा है कि घर के सभी सदस्यों को सुख पहुंचाए, भले ही स्वयं कष्टों में वो जी। यानी कि वो ये कहती है कि मेरे को भले ही कष्ट हो जाए, मेरे घर के जो लोग हैं उनको कष्ट ना हो। वह परिवार के सदस्यों के सामने एक दूसरे की कमी ना बताकर उनकी बातों को छिपाती है ताकि किसी भी सदस्य को मानसिक कष्ट ना हो, यानी कि किसी को स्ट्रेस नहीं होने देती वो। ये सभी बातें उसके अपार धैर्य को दर्शाती हैं कि उनका धैर्य कितना है। सिद्धेश्वरी ने झूठ बोलकर कोई पाप नहीं किया, बल्कि परिवार के सभी सदस्यों को एक दूसरे से जोड़ा। ऐसा झूठ जो किसी के भलाई के लिए बोला जाए उसको बोलने के लिए कोई भी बुराई नहीं होती। तो यहाँ पे झूठ क्या था वो हम अंदर समझेंगे।
तो आर्थिक स्थिति क्या है? सिद्धेश्वरी ने खाना बना दिया है, दोनों घुटनों के बीच सर रखकर जमीन पर चलती चींटी व चींटे देख रही है। केवल सात रोटियां ही उसने बनाई हैं। उसे कुछ देर बाद प्यास का आभास हुआ तो घड़े से लोटा भर पानी पी लिया उसने। फिर उसके बाद है खाली पेट पानी पीने से उसके कलेजे में जा लगा और वह हाय राम कहकर वहीं जमीन पर लेट गई और उसने पानी प्यास मिटाने के लिए नहीं बल्कि भूख मिटाने के लिए पिया था। तो इस तरीके से ये चल रहा है अभी तक। फिर उसके बाद आगे है बरामदा जो होता है, बरामदे में एक अध टूटे खटोले पर छह वर्ष का प्रमोद सो रहा है। छह साल का बच्चा है, कुपोषित लड़का नंग धड़ंग पड़ा था, यानी कि कपड़े भी नहीं है सही से। उसके गले तथा छाती की हड्डियां साफ दिख रही थी। उसके हाथ पैर बासी ककड़ियों की तरह सूखे थे तथा बेजान थे। उसका पेट हड्डियों की तरह फूला हुआ था। मुंह खुला होने के कारण अनगिनत मक्खियां उसके मुंह पर भिनक रही थीं। तभी सिद्धेश्वरी ने बच्चे के मुंह पर अपना फटा गंदा ब्लाउज डाल दिया। सारा घर मक्खियों से भिनभिना रहा था। आंगन की अलगनी पर एक गंदी साड़ी टंगी थी जिसमें कई फटे कपड़े को सिलने के लिए लगाया कपड़ा, जो टुकड़ा होता है जो कपड़े का, वो बहुत सारे उसमें मतलब जो है मतलब पड़े हुए थे। ये तो इनकी गरीबी है परिवार की। कहानी के पुरुष पात्र, यानी कि जो कहानी में जितने भी पुरुष हैं, जो मेल हैं, वो एक एक करके दोपहर का भोजन करने के लिए आते हैं। खाना खिलाते समय सिद्धेश्वरी परिवार के सभी सदस्यों को एक दूसरे के प्रति सम्मान बनाए रखने के लिए और उनकी बुराई को छुपाते हुए उनकी अच्छाई को बताती है ताकि वो एक दूसरे से जुड़े रहें। और उदाहरणतः वह अपने पति से कहती है, रामचंद्र कह रहा था कुछ दिनों में नौकरी लग जाएगी, ठीक है। और इस तरीके से है। परिवार के सभी सदस्य अपने अभाव व निर्धनता से भली भांति परिचित थे, परंतु एक दूसरे के समक्ष इस निर्धनता को व्यक्त नहीं होने देते थे। यानी कि सबको पता था कि हमारे घर में गरीबी है, लेकिन वो एक दूसरे के सामने इस चीज को सामने नहीं आने देते थे। सिद्धेश्वरी जानती है कि रोटियां कम है, फिर भी वो एक और रोटी देने के लिए कहती है। उसने बनाई ही सात रोटियां हैं, उसको पता है रोटियां हैं ही नहीं, लेकिन फिर भी वो कहती है क्या मैं और रोटी दे दूं। तो उसी की तरह मुंशी, रामचंद्र और मोहन भूखे होने पर भी पेट भरने का नाटक करते हैं। उनको और भूख होती है, पर घर के हालात उन सभी को पता होते हैं। वो भी कह देते हैं कि हमारा पेट भर गया, और सिद्धेश्वरी भी झूठ में कह देती है कि क्या और रोटी चाहिए। तो उन सभी को भली भांति ये पता है कि सभी के लिए दो दो रोटियां हैं, यदि इनमें से एक भी रोटी खा ली तो दूसरा कोई भूखा रह जाएगा, ठीक है, ये है। मुंशी जी के खाना खाने के पश्चात सिद्धेश्वरी उनकी झूठी थाली लेकर चौके की जमीन पर बैठ गई। बची हुई दाल को कटोरे में उड़ेल दिया और फिर भी वह पूरा नहीं भरा। थोड़ी सी चने की तरकारी बची थी और रोटी भी एक ही बची थी, वह भी मोटी, भद्दी और जली हुई। उस जली हुई रोटी में से भी उसने आधी प्रमोद के लिए रख दी और एक लोटा पानी लेकर उस आधी उस आधी रोटी को खाने बैठी। एक निवाला मुंह में लिया ही था कि उसकी आंखों से टप टप आंसू गिरने लगे। ठीक है, सो इस तरीके से अगर आप यहाँ पे देखोगे, आगे देखते हैं।
और इसी तरीके से जो है पूरा उनके घर के अंदर का जो माहौल है वो हमने समराइज करके एक तरीके से समझ लिया है। जो भी बातें थी इसमें वो हमने देख ली हैं। और आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट करके आप ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी।